So what's up दोस्तो कैसे आप लोग मेरा नाम है समट राजबूद and I am supplement expert and anabolic science expert So दोस्तो आज मैं आपको बगाने वाला हूँ कि अगर आप कोई cycle run कर रहे हैं तो उसके बीच में supplements आपको कौन-कौन से लेने बहुत जरूरी है So बहुत सारी trainers का करते हैं कि कोई cycle तो recommend कर देते हैं बट उसके साथ में जो आपका OCT होता है या उसके बाद में जो आपका PCT होता है उसकी knowledge किसी को नहीं होती है So दोस्तो ये एक science है इसकी theory पढ़नी बहुत जरूरी होती है तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि in between this cycle आपकी OCT में है यानिकी on cycle therapy में कौन-कौन से supplements essential जो हैं वो चलने वाले हैं So पहले number पर जो मैं priority देता हूँ वो देता हूँ omega 3 पे So आप कोई भी अच्छी company का omega 3 आप ले सकते हैं जैसे कि यहाँ पर में पाद दो supplements हैं एक Q&T brand का एक walk wellness का है So these are omega 3 supplements जिसके अंदर 1000 mg का fish oil है 180 mg EPA 120 mg DHA है So basically यह cycle में जुरूरत क्यों पढ़ने वाली है क्योंकि जब आप cycle लेते हैं Tessasorn के जो side effects है Trend, Deca, यह जब side effects आपको देते हैं तो यह आपको heart पे थोड़ा damage देते हैं So heart से related supplements हैं यह omega 3 जो कि आपके heart को prevent करेंगे आपके hair, nails और skin को prevent करेंगे तो इसके साथ साथ मैं आपको vitamin E भी recommend करता हूँ जो आपकी skin and nails के लिए होता है अगर आप एक overall supplement लेना चाहते हैं तो इसमें आप biotin add कर सकते हैं biotin आपके healthy hair, nails and skin के लिए होता है जो आप cycle के बीच में लेंगे तो यह बहुत ही आपको benefit देगा second number पे जो मैं recommend करता हूँ वो multi vitamin है आप chemist की shop से या supplement store से एक अच्छा multi vitamin ले सकते हैं उसके साथ आपको liver support लेना बहुत ज़रूरी है because liver से related ही आपको side effects ज़्यादा होते हैं तो multi vitamin and liver support यह दोनों चीज़े आपको बहुत ज़रूरी लेने ज़रूरी है so third number पे जो चीज़ आती है दोस्तों वो आता है आपका testosterone support supplement so अब cycle के बीच में आप testosterone लेते हैं trend लेते हैं डेका लेते हैं उसकी वज़ा से हो सकता है आपकी sex drive या libido थोड़ा सा low हो जाए तो उसके side effects को बचाने के लिए उसकी prevention के लिए आप in between the cycle testosterone booster लेंगे तो आपको sex drive में help मिलेगी तो एक अच्छा testosterone booster आप ले सकते हैं जैसे कि यहाँ पे वाग का रखा हुआ है आपको दूसरे भी men support supplements मिल जाएंगे जो आपके testosterone को support करते हैं otherwise अगर आप एक दूसरी medicinal चीज लेना चाहते हैं तो आप chemist पे जाएंगे और आप उनको बोलेंगे अच्छा testosterone को boost करने का supplement आप उनके मांग सकते हैं so that क्या होगा जब cycle चल रही होगी आपकी बीच में libido कम नहीं होगा sex drive कम नहीं होगा natural testosterone drop नहीं होगा so यहाँ पर चौथे नमबर पे जो चीज आती है in between the cycle आपके पास BCAA होना बहुत जरूरी है अब BCAA होने का कारण क्या है दोस्तों आप करेंगे heavy training because आप cycle ले रहे हैं तो heavy training के time पे आपकी जो muscles हैं वो बहुत जादा breakdown होती है तो अच्छी quality का BCAA आप ले सकते हैं जैसे कि यहाँ पे diametize का BCAA रखा हुआ है आप दूसरे imported Indian supplements भी try कर सकते हैं जो BCAA में इस time पे अच्छी आ रहे हैं उनकी ratio तो best जो रहेगी वो 2 ratio 1 ratio 1 होनी चाहिए तीनो amino acids की और यह आपको बहुत benefit देगा आपका stamina में भी आपकी recovery में और muscles के breakdown होने से बचाने के लिए बहुत अच्छी help देगा तो पांचवे नमर पे जो मैं supplement आपको suggest करता हूँ वो pre workout supplement है तो दोस्तो आप cycle पे हैं तो definitely आप बहुत hard training करेंगे अब hard training के लिए आपको push करने के लिए एक supplement होना बहुत ज़रूरी है एक coffee के shot से काम नहीं चलेगा because एक coffee का जो shot होता है वो 60-70 mg caffeine ही आपको दे पाता है तो एक अच्छा pre workout supplement आप ले सकते हैं तो दोस्तो this is the butcher pre workout supplement आप मेरे से ये purchase कर सकते हैं अगर आपको वोई भी चीज purchase करनी होती है तो description में मेरा whatsapp and calling number available है आप मुझे वहां contact कर सकते हो और deep butcher की खाजियत मैं आपको बता दूँ जो मैं खुद यूज किया है इसमें caffeine की quantity 300 mg है जो की बहुत अच्छा पुश आपको देगा आपको pump के लिए इसके अंदर proper blend इसमें डाला हुआ है pump आपको अच्छा कासा दे सकता है आपको खुझली होती है तो उससे आपको एक adrenal rush मिलता है body workout so these are the supplements जो आपको एक cycle के बीच में चाहिए अगर आपको कोई भी external knowledge चाहिए for the cycle for the supplements so you can contact me through whatsapp or through email all the best